ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपना फ़ायदा लेने के लिए, इंसेंटिव इंसेंटिव्स लेने के लिए और कुछ चीज़ें रियायत लेने के लिए यहाँ ये कैपिटलिस्ट लोग आते हैं। आखिरकार हमें क्या मिलता है? मेरे पीछे खड़े जितने भी युवा साथी हैं, इनको निकाल दिया जाता है। जिनके आधार पर आप जीते हो, जिनके आधार पर आपका टर्नओवर बनता है, आप उनको देते कुछ नहीं है। जब तक डोगरा स्वाभिमान है, तब तक कोई भी डोगरा भाई बंधु किसी भी मुश्किल का सामना अगर करे तो हमारे पास आए। सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करना चाहते हैं सबसे पहले मीडिया का, और दूसरे नंबर पर samba के जो प्रशासन है उसका, सिविल प्रशासन का बहुत बहुत बड़ा रोल रहा। और हम इन भाइयों को बधाई भी देना चाहते हैं जिनको बिना किसी फ़ायदा दिए हुए, बिना इनका कोई वेतन जो ड्यूज़ बनते थे वो दिए हुए, ये जो एचपीएम फैक्ट्री सिडको फेज़ वन में लगी हुई है, वो जा रही थी, मशीनरी अपनी उठा रही थी, और ये भाई हमारे पास आए, डोगरा स्वाभिमान के पास आए। हमने मिल करके इनके साथ यहाँ एडीसी साहब के आगे एक शिकायत रखी, यहाँ पे हमने अपनी गुहार लगाई और ये बताया, बहुत अच्छा रोल प्ले किया एडीसी साहब ने और एएलसी साहब ने, और ये बात समझाई कि ये सारी फैक्ट्रियाँ जो लगाई जा रही हैं और लगी हुई हैं 2025 और 26 के बाद जा रही हैं, और ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपना फ़ायदा लेने के लिए, इंसेंटिव इंसेंटिव्स लेने के लिए और कुछ चीज़ें रियायत लेने के लिए यहाँ ये कैपिटलिस्ट लोग आते हैं। हमारी ज़मीनों को ये कौड़ियों के दाम में सरकार के माध्यम से लेते हैं और सरकारें भी मिसगाइड हो जाती हैं, या तो जानबूझ के ऐसा करती हैं किसी बड़ी मोटी रकम के तहत या अपना फ़ायदा लेने के लिए। वो हमारी ज़मीन को छीन करके बाहर से आए हुए लोगों को बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ यहाँ पर लगवा के देती हैं और उनका सहयोग भी करती हैं। और आखिरकार हमें क्या मिलता है? मेरे पीछे खड़े जितने भी युवा साथी हैं, इनको निकाल दिया जाता है। पंद्रह पंद्रह साल इन्होंने उन फैक्ट्रियों में काम किया बिना किसी नोटिफिकेशन और फ़ायदे के। इनको ऐसे कह दिया, भाई आज के बाद फैक्ट्री काम नहीं करेगी, जाओ अपने घर को। ऐसे कैसे हो सकता है? क्या हम अपने डोगरा भाइयों को ऐसे ही सड़कों पर रुलने देंगे? क्या हम उनके घर बर्बाद होने देंगे? जब तक डोगरा स्वाभिमान है तब तक कोई भी डोगरा भाई बंधु किसी भी मुश्किल का सामना अगर करे तो हमारे पास आए, हम सड़कों पर उतरेंगे। और ये चेताना चाहते हैं कि फैक्ट्रियां इस प्रकार का रवैया, उन मजदूरों के साथ भेदभाव, उनका एक्सप्लॉयटेशन जिसकी वजह से इनका प्रॉफिट बनता है, वो ऐसी मानसिकता को ख़त्म कर दे जिनके आधार पर आप जीते हो, जिनके आधार पर आपका टर्नओवर बनता है, आप उनको देते कुछ नहीं है। लेकिन आज हमारे हस्तक्षेप से, हमारे भाइयों के हेल्प से और प्रशासन की वजह से आज ये मसला हल हुआ। आज कई घरों में खुशियों के दीप जलेंगे और हमें भी बड़ी प्रसन्नता हुई। इस जो श्रावण मास था उसमें ये हमने सारा पुण्य का काम किया। इसलिए हम कहना चाहते हैं अंत में, जय डुग्गर, जय डोगरा।
सर, मदद तो की गई है। एक्चुअली मेरे पापा यहाँ पे एचपीएम में फर्टिलाइजर्स में काम करते थे बीस साल से पिछले से। तो मतलब उनको कैंसर हो गया बीस साल के बाद और कैंसर हुआ जब तो कंपनी वालों को मालूम चला तो उन्होंने उनको निकाल दिया वहाँ से, है ना। और ना ही उनकी कोई हेल्प की, ना फाइनेंशियली हेल्प की और ईएसआई कार्ड वगैरह चलता था वो भी बंद कर दिया हमारा। तो मतलब काफ़ी डिफ़िकल्ट टाइम था और ना कोई हेल्प कर रहे थे और हमारी मेडिसिन का भी काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो गया था और ना ही मेडिसिन वगैरह के पैसे दिए उन्होंने, ना ही कुछ। और जब छुट्टियाँ ली हमने तो उनकी पे भी बंद कर दी थी उन्होंने जब वो बीमार थे। और लास्ट में उन्होंने क्या किया कि छः सात महीनों के बाद जब वो नहीं गए ड्यूटी और उनका मतलब रिज़ाइन ले लिया। तो और बस इतना।
तो अब आगे क्या कुछ कार्रवाई रहेगी?
आगे सर जो डोगरा समाज गठबंधन संगठन है हमारा, तो इन्होंने हमारी मदद की आगे आके और हम सबके वो जो हमारा कंपोजिशन था वो हमें दिलवाया है। ना मतलब दिलवाया है बट ना के बराबर ही दिया कंपनी वालों ने। उन्होंने तो अपनी पूरी मतलब अपनी तरफ से पूरी मतलब हमारी मदद की है और आगे आए हैं हमारे के लिए और काफ़ी मतलब उन्होंने वो किया हमारा।
मेरा नाम संदीप कुमार है। मैं एच पी एम कंपनी च कम्म करदा हा अठारां बीह् साल दे। ते एक्चुअली जस्ट कंपनी ने दो ज्हार चौबी च कंपनी बंद होई। समान कड्ढा दे हे अपना ते साढ़े रिजाइन लै दे हे जबरदस्ती, ठीक ऐ। ते साढ़ा कोई बी अपना जो बी साढ़ा हक बनदा हा ओह् नेईं मिला दा हा। असें अपने डोगरा स्वाभिमान संगठन आह्ली पार्टी दा सैह्योग लैता, इं'दे कोल आए, अपनी प्राब्लम सनाई इ'नेंगी, तो उ'नें साढ़ी हैल्प कीती। प्रशासन कोल गे, इं'दे कोल, ए एल सी कमीशन कोल, सारे गे, इ'नें साढ़ी मदद कीती। तो अज्ज साढ़ा मसला हल होई गेआ जो बी ऐ। असें बड़ा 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 शुक्रिया अदा करने आं डोगरा स्वाभिमान संगठन पार्टी दा।